हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव आपका pregnancy tips and advice channel पर स्वागत करती हूँ। अगर आप पहली बार प्रेग्नेंट हुई हैं तो हो सकता है कि आपके दिमाग में ये सवाल हो कि आपको pregnancy me relation banana chahiye या नहीं बनाना चाहिए, और अगर बनाना चाहिए तो कब बनाना चाहिए। तो आज की इस video में हम बात करेंगे कि आपको pregnancy me relation कब बनाना चाहिए, कब नहीं बनाना चाहिए और किन महिलाओं को तो pregnancy me relation बिल्कुल ही अवॉइड करना चाहिए। Pregnancy से रिलेटेड और भी वीडियोस के लिए आप हमारे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सबसे पहली बात तो ये है कि pregnancy के शुरुआत के तीन महीने में आपको relation बनाना बिल्कुल ही अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि मिसकैरेज का खतरा सबसे ज़्यादा इन्हीं तीन महीने में होता है। तो आपको pregnancy के तीन महीने कंप्लीट हो जाने के बाद ही जब आप डॉक्टर से अपना पहला अल्ट्रासाउंड स्कैन करवा लें, उसके बाद अगर आपके डॉक्टर बोलते हैं कि आपकी pregnancy एक हेल्दी pregnancy है, तभी आप relation बना सकते हैं। लेकिन ये जानना भी बहुत ज़रूरी है कि किन महिलाओं को तो pregnancy me relation बिल्कुल ही नहीं बनाना चाहिए, कौन सी महिलाएँ बना सकती हैं और किन महीनों में बना सकती हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि किन महिलाओं को pregnancy ke dauran relation बनाना बिल्कुल ही अवॉइड करना चाहिए। तो उन महिलाओं को जिनको बड़ी मुश्किल से pregnancy कंसीव हुई है, कई टाइम से वो, अ, ट्राई कर रही हैं बट कंसीव नहीं हो पा रही है, या फिर जिनका फर्टिलिटी ट्रीटमेंट हुआ है, उन्हें relation बनाना बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा अगर आपकी मिसकैरेज की हिस्ट्री रही है, यानी कि आपको पहले से ही एक या फिर दो मिसकैरेज हो चुके हैं, तो आपको pregnancy ke dauran relation बनाना बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। अगर आपके ट्विंस हैं तो भी आपको relation नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि आपकी pregnancy ऑलरेडी इस टाइम एक हाई रिस्क pregnancy की कैटेगरी में आती है। और अगर आप पहले भी डिलीवरी हो चुकी है और आपकी पिछली डिलीवरी एक प्री मैच्योर डिलीवरी हुई है, यानी समय से पहले आपकी डिलीवरी हो गई है, तो भी आपको relation नहीं बनाना चाहिए। अगर आपको प्लेसेंटा प्रीविया है या फिर यूरिन इन्फेक्शन है, या फिर आपको pregnancy के शुरुआती तीन महीने में ब्लीडिंग हुई है, तो भी आपको relation नहीं बनाना चाहिए। चलिए अब बात करते हैं कि आप relation कब बना सकती हैं। तो pregnancy me relation बनाने के लिए चौथा, पांचवा और छठवां महीना सबसे ज़्यादा सेफ माना जाता है, क्योंकि इन महीनों में आपका पेट इतना बाहर निकला नहीं होता कि आपके पेट पर दबाव पड़ सके। लेकिन कई महिलाओं का पेट पांचवें और छठवें महीने में काफ़ी बाहर निकल जाता है। तो अगर आपकी pregnancy एक हेल्दी pregnancy है तो आप relation बना सकती हैं, लेकिन आपको इस बात का खास ख्याल रखना है कि किसी भी हालत में आपके पेट पर दबाव ना पड़े और आपका मिसकैरेज ना हो जाए। पर छठवें महीने के बाद यानी कि सातवें महीने में जितना हो सके आप relation ना बनाएं, क्योंकि अब आपका पेट इतना बाहर निकल जाता है कि आप कितनी भी कोशिश कर लें बट आपके पेट पर दबाव ज़रूर पड़ेगा।
इसके अलावा आपको आठवें और नौवें महीने में तो किसी भी हालत में relation नहीं बनाना है, क्योंकि हो सकता है relation बनाने के बाद आपको संकुचन होने लगे, जिससे आपके लेबर पेन बढ़ जाए और आपकी प्री मैच्योर डिलीवरी हो जाए। एक सवाल और अक्सर करके मुझसे पूछा गया है कि pregnancy me relation बनाने से कहीं मेरे बच्चे पर कोई इम्पैक्ट तो नहीं पड़ता? तो इसका जवाब है नहीं। जब तक आपके पेट पर दबाव नहीं पड़ रहा है तब तक कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपका बेबी आपके यूट्रस के अंदर एक पानी की थैली में सुरक्षित रहता है। उम्मीद करती हूँ कि मैंने अपनी इस video में आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दिए होंगे। फिर भी अगर आपके पास कोई डाउट है, आपके पास कोई सवाल है तो आप हमें comment कर सकते हैं। हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। I hope कि आपको मेरी ये video पसंद आई होगी। तो जल्दी से इस video को लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हाँ, हमारे इस channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। मिलते हैं आपसे अगली video में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।